आप सब लोग अच्छे मूर में हो अच्छी एनर्जी में हो और अच्छा मैसूस कर रहे हो और आज हम बात करेंगे 21st of January की 21st की energy जो है वो किस तरह के रहने वाली है क्या होने वाला है और एक card जो है वो मैं special निकालूंगी 21st के लिए Krishna card से because of we know the reason Sushant का वर्दे है 21st को तो उनके लिए एक special card निकालूंगी प्लस पाकी जो normal reading है हमारी वो हम करेंगे तो let's see 21st of January 2023 की energy कैसी होने वाली है और क्या होने वाला है 21st of January 2023 guys angels what is going to happen okay 21st of January 2023 how will energy be what is going to happen 21st of January 2023 guys angels okay so let's see 21st of January 2023 कैसी रहने वाली है energy क्या होने वाला है पहला जो message है पहला जो card है वो page of coins का card है page of coins page of pentacle की energy होती है और basically evaluation की energy होती है अपने आपको देखने की एक तरह से अपने अंदर जहांकने की नई चीजें या नई learnings की तरफ जाने से पहले एक evaluation करने की नई beginning की तरफ जाने से पहले एक evaluation करने की तो मुझे लिटरली एक evaluation की just guys give me one second sorry so evaluation और अगर आप यहाँ देखे तो अपना pentacle देख रही है और यहाँ पर एक नया gateway एक gate जो है वो open है और वो जो gate open है वहाँ से उसको जाना है बट वो अपने resources जो है उनको check कर रही है that does she have enough कि वो उस gate के through आगे जा पाए तो कहीं न कहीं एक आगी की journey evaluate करने की energy जो है वो 21st के energy में दिखाए दे रही है दूसरा कार्ड यहां पर देखें तो वो four of pentacle के energy है four of pentacle के energy actually कई बार अपने आप में थोड़ा सा incomplete feel करने के energy होती है या थोड़ा सी lack feel करने की या स्टक होने के energy होती है अगर आप देखें तो उसके बाल बाहर है she stuck into a tower Rapunzel की स्टोरी की तरह यह कार जो है वो दिखाई दे नहीं है जहां पहुचना चाहते हो तो कहां आप अपने आपको block कर रहे हो उसको समझने के energy है next जो है night of swords है और जब एक बार आप अपनी limitations समझ लेते हो जब आप एक बार अपनी life को अपने situation अपने purpose को evaluate कर लेते हो तो आगे बढ़ने के energy है night of swords जो है वो action के लिए ready होता है आगे move करने के लिए ready होता है और communication का sign बताता है positive powerful communication का और last card है यहां पर that is beautiful क्योंकि यह sun card है और sun card की energy finally there is a lot of energy from the sun that is coming down तो सूरच से बहुत सारी beautiful energy जो है वो नीचे की तरफ आ रही है रोशनी जो है नीचे की तरफ आ रही है और एक नही beginning एक नही इक नही start की energy जो है यहां पर दिखाई दे रही है अगर हम ऐसे देखें तो यह 2 है यह 11 के energy है तो यह 2 है यह 4 है यह 3 है और यह 10 है so 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10 तोटल 10 के energy बनती है नौ सबसे पहले तो मैं बोलूँगी कि आज का दिन मतबए किस जनवरी को आपने जरूर अपनी limitations एक बार देखनी है कि कहां आप अपने आपको limit कर रहे हो कहां आप अपने आपको block कर रहे हो और उन limitations से बहार आना है क्योंकि time है जब आप help ले, support ले और limitation से बाहर आएं दूसरा कुछ अची communications जो है वो आपकी तरफ आने वाली है और अगर आप ready होंगे तो आप उन communication को समझ कर उन communications को देखकर action ले पाएंगे ये communication आपके profession की भी हो सकती है, personal life की भी हो सकती है बढ़ अदरवाइस messages की भी हो सकती है थोड़ा स एक introspection या अपने आपको अपने place को reevaluate करने की energy भी है मैं बोलूंगी कि अगर financially आपको थोड़ा सा blockage लग रहा है तो देखें कि आपके thoughts जो है money को लेकर क्या है आपका mindset जो है money को लेकर क्या है और आप अपना mindset बदलेंगे help मांगेंगे या step लेंगे तो फिर एक कदम बढ़ेंगे divine के action के energy है और मुझे असा लगता है कि it is very important कि आप stuck ना रहें it is very important कि आप action के energy मेरा है it is very important कि आप जिन में आप फसे हुए थे वहां से पहाद निकलने में एक चीज और में इस दिन के लिए आपको बोलूगी किस के लिए हो सके तो अपने फोन से थोड़ा पहाद निकले और हो सके तो रियल टाइम कुछ करें मतलब आप अगर सिर्फ अपने फोन में बैठे-बैठे सोशल मी आपके लिए और आपके लिए और जादा ब्यूरिफुल और जादा पाफुल चेंज जो है लेकर आएगा बट ओवरॉल 21st के अनरजी मुझे काफी पाफुल और स्ट्रॉंग लग रही है लेट सी मेसेज क्या है 21st ऑफ जैनवरी का सो काइट्स एंजल्स ओके सो वी हैव टू कार्ड्स 21st की एनरजी के लिए और इसके लिए दो बहुत पाफुल पाफ कार्ड आए हैं और कहीं न कहीं एक एनरजी है जो बोलती है कि एक तरफ जहां किंग और क्वीन सेलिबरेशन की एनरजी साथ में आने की एनरजी एक दूसरे के साथ हाथ से पहला कार्ड बोलता है में भी कुछ ऐसा हो सकता है जहां पर कोई celebration जो है वो आपके life में आये और वो celebration जो है उस चीज को जो है आप celebrate करे और लोगों के साथ आप connect करे बट यहां पर सी the second card second card very clearly says banishment watch out withdraw and be aware this use discernment and take care a fool would ignore hex alarm now banish all potential harm the magic has worked with harm to none so more it be there it is done and this is basically saying that इस सारी celebration में कुछ ऐसे लोग होने वाले हैं who will have negative behavior जो jealousy या negativity के अंडर जो है वो काम करने वाले हैं बहुत clearly choose कीजिए कि आप truth के साथ है आप सही energy के साथ है आप सही लोगों के साथ है अपने instinct जो है उन पर भरोसा कीजिए अपनी urges जो है उन पर भरोसा कीजिए और ये अलाम ये जो जहां पर भी आपका mind आपको बोलता है ये person सही नहीं है ये चीज सही नहीं है ये situation सही नहीं है उस situation से हट जाएए तो बहुत powerful message है एक तरफ जहां पर सब के साथ मिलकर celebrate करने की energy है वहीं पर अपने guards जो है उनको high रखने की energy भी है क्योंकि celebration में कुछ लोग ऐसे हैं जो negative है और negativity फिलाएंगे तो ये बहुत बहुत powerful message है और मुझे रखता है कि आपको इसका ध्यान रखना चाहिए तर मैं बोलूँ कि 21 तारिक को energies ऐसी है जहां पर celebration है जहां पर new beginning है जहां पर action है जहां पर नया start है जहां पर बहुत सारी नई चीजे होनी है वहीं पर 21 तारिक को energy ऐसी है जहां पर कुछ चीजों को लेकर आपको evaluate करना पड़ेगा सोचना पड़ेगा, समझना पड़ेगा कहां कौन सी ऐसी person है जो negativity से, jealousy से और किसी भी negative emotion के साथ behave कर रहा है या काम कर रहा है उन alarms को, उन warning signs को बिल्कुल ignore नहीं करना है yes celebration है, yes union है आप किसी पराने friends से, पराने connection से मिल सकते हैं union है, लेकिन banishment भी है और उस banishment का थोड़ा सध्यान रखना बहुत जादा जरूरी है अपने hunch को, अपने signs को, अपनी inner voice को बिल्कुल ignore नहीं करना है हो सकता है आप किसी को follow करते आए हो हो सकता है कि आप किसी के साथ देते आए हो, लेकिन अचानक से आपको एक signal आए कि नहीं, ये person सही नहीं है तो जब signal आए तो signal को ignore नहीं करना है because बहुत important होने वाला है और इसको बहुत सारे लोगों को signal आने वाला है और मुझे लगता है बहुत सारे गलत लोग जो है, उन पर उंगली भी उठने वाली है सुशान्त के लिए Krishna message क्या है क्योंकि आज उनका बर्दे है मतलब कल उनका बर्दे है, किसको उनके लिए Krishna message क्या है और उनके लिए special message क्या है वाव वाव how powerful the message is the message उनके लिए है death और वो बोलता है, हर situation painful हो या joyful हो वो बहुत अच्छे से लिखी जाती है और एक observer की तरह participant ना बन कर focus कीजिए eternal joy पे, अपनी joy और sorrow उनको सेम तरह से क्योंकि death and a new beginning so there is end of pain and there is a new beginning that is happening for him and the second card says let your inner beauty shine and this says inner beauty is commendable and brings love and satisfaction true beauty lies in the soul तो ये है end of death, end of pain, end of problem end of trouble for Sushant and a beginning of new beautiful soul that he has and a new beautiful life मैं एक और कार्ड निकालूंगी उनके लिए just a special card for him for this day on his birthday and दो कार्ड जाए है first is eight of wands and second is knight of cups beautiful energies and this is like many many messages, many many communications, many many movements are going to come and वो सारी movements, वो सारी communication, वो सारी messages जो है, वो आपके emotions पे बहुत impact करने वाले हैं प्लस सुषान्त के emotions के साथ जुड़े होने वाले हैं तो be careful, keep yourself balanced बहुत जल्दबाजी में कुश्मत कीजिए लेकिन open रही है, receive रहने के लिए क्योंकि बहुत सारी emotional energy बहुत सारी अच्छे emotions वाली positive emotions वाली, बहुत सारी positive communication वाली energy जो है, वो आपकी तरफ flow होने वाली है so beautiful, beautiful message and उम्मीद करती हूँ आपका देन अच्छा रहे है उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो अच्छे लगे और आपके साथ आप उसके साथ relate कर पाए और अगर resonate करती है तो और उके साथ शेर जरूर करें आपके सो मुष्टे कर वाई